हेलो गाई साज बात गिने वाल है रिलाइस ग्रूप की एक और कंपनी के बारे में आप लोगों इस दो बताने वाला हूं जिसका नाम है रिलाइस कैपिटल तो इसका जो रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट कैसा आए वो आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो के अंदर रिजल्ट में आप लोगों क्या इंप्रूप्मेंट देखने को बिलट रहा है कि नहीं वो भी आप लोगों बताऊंगा क्या आप लोगों कोई इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं यह सारे के सारे रिजल्ट्स quarter and quarter और year on year business पर हम बात करेंगे सारी की सारी चीजों का तो ये full रिवीडियो रहने वाला है Reliance Capital के उपर तो ये वीडियो अंतर देखते रहना तो सबसे पहले फाइल के उपर चलता है बाकी सारी बात में बात करता है तो यहां पर से Reliance Capital के उपर आ चुके है और यहां पर आप लोगों को 8 में 2020-2021 का इसका रिजल्ट आप लोगों को एनाउस होते हुए देखने को मिल रहा है कोई भी यहां पर से फर्स्ट पेज पर डिवीडियों का एनाउस्मेंट नहीं देखने मिल रहा है और एक्सपेक्ट भी नहीं करना चाहिए इस कंप्री से डिवीडेंट यह चीज़ आप लोगों में सीधी बात करते हुए तो यहां पर से आप लोगों को इसका जो यह सारी की सारी जो अमाउंट है यह सारे का सारा जो यहां पर डेटा दिया गया है वो करूर्स में है और यहां पर रिलाइंस का पिटल लिमिटेड आप लोग देख सकते हुए March quarter का result है यह चीज़ आप लोगो बता देता हूं हम बात करेंगे quarter and quarter और year on year business पर company का result आप लोगो बताऊंगा कि कैसा रहा है तो अब हम बात करेंगे सबसे पहले revenue total income के बारे में revenue from operation और उसके साथ other income मिला कि total income company की बन जाती है दो करूर रुपीस की इस quarter ही ठीक है तो यहाँ पर आप लोगो देखोगे तो quarter and quarter बहुत ही जादा अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल रहा है company almost डूबने के कगार पर है और डूब भी गई है यार डूब भी गई है यह चीज़ accept कर ले न ठीक है और अभी आप लोगों को यहाँ पर से company year on year business पर बात करें तो यहाँ पर भी आप लोगों गिरावट अच्छी खासी देखने को मिल रही है और यहाँ पर हम बात करें expense क expense में भी आप लोगों भाई देखोगे दो करोड रुपे का income किया है और expense देखोगे तो भाई फाड देखा भाई expense आप लोग देखोगे ना तो देखो यहाँ पर सबसे ज़्यादा expense कहाँ पर हो रहा है एक तो भाई finance cost करके यह expense बहुत ज़्यादा है 400 करोड रुपे का व इसमें loss जल रहा है मतलब आप लोग बूल सकते हो कि यार company का total expense unbelievable unbelievable है ठीक है छोबी है यार तो यहाँ पर आप लोग quarter है quarter बहुत ज़्यादा fluctuation है expense के अंदर पर expense बहुत ज़्यादा ही है अभी काम कर लेते है net profit और loss हम देख लेते for periodic year तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे company ने continue minus में ही return दिया है बिल्कुल भी अच्छे returns है नहीं company के और यहाँ पर हम बात कर लेते company का माइनस में चल रहा है इसका क्या हम बोले minus अभी 3865 करूर रुपीस minus में चल रहा है इस quarter के अंदर जो यहाँ पर से quarter and quarter घटा है पर आप लोग देखोगे तो पिछले साल का quarter से हम compare करेंगे तो उससे भाई बहुत ज्यादा minus हो चुका है ठीक है यह भी अब लोग चीज जाद रखनी है और यहाँ पर minus year on year basis पर minus 10,972 करूर रुपीस तो भाई unexpected सारी चीज़े है और यहाँ पर से loss के बात करें तो same to same आकड़े same to same ही है almost और EPS के दी बात ही नहीं कर सकत यार EPS कुछ काम का ही नहीं है इस जो segment के अंदर company बहुत जादा बेकार है और dividend का कोई भी प्रकार का announcement नहीं कोई बड़ा announcement देखते को नहीं मिल रहा है यहाँ पर है अभी हम बात करते है company के loans की तो company की loans यहाँ पर assets की बात खेरे loans assets के उपर तो यहाँ पर से 977 करूर चले 2020 में बहुत ज्यादा थी और उसमें आप लोग देखोगे इसका borrowing देखता है देखने का आप लोगों बहुत ज्यादा देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो आप लोग पता चलेगा borrowing continue company become नहीं कर रही है यह चीज ज्यादा तक ना company का जो borrowing ह यहाँ पर आप लोगों को borrowing के उपर interest भी चार्ज होता है वो interest भी आप लोगों में दिखाता हूं तो अभी हम बात के लेते company का जो चार्ट पेटर ने वो दिखाता हूं और company के जो promoters है उसमें बहुत जादा इसमें बहुत जादा गफला कर रहे है इस company में पढ़ना मत penny stock स और कुछ बड़ा investor आकर यहाँ पर पैसा डाल दिता है company खरीद लिता है तो हो सकता है कि company बच जाए वरना तो यहाँ पर possibility बहुत ही जादा मलब almost 0% है ठीक है 0% ही है ठीक है अभी हम बात कर लेते direct ही चार्ट पेटरन के उपर to reliance capital के चार्ट पेटरन के उपर आचुके है और यहाँ पर ग्यारा रुपीज के आस बस इसका प्राइस चल रहा है और अभी की बात करें 2.7% की तीज़ी देखने मिली है फाइडेस की बात करें फाइडेस में इस company ने ग्यारा 10% के रिटन दिया है 9% वन मन्त में इस company ने माइनस प्लस 2% के रिटन दिया है और 6 मत की बार रिक्त करें 34% का रिटन और वन येर की यहाँ पर बात कर लेते तो वन येर में company ने टॉप टू बोटम देखेंगे उससे बेले 36% का रिटन दिया है यहाँ पर company का maximum chart रिटन पांच येर का देखा दा हूँ company एक टाइम पर पांच साल पहले 400 रुपी के आस बात चल र company के management ने कच्रा कर दिया company का और बहुत जादा debt हो गया company डूब गई और उसके बाद अन्हे नंबानी भी निकल गए इस company से और उनके उपर अभी बहुत सारे cases चल रहा है अभी यहाँ पर से क्या हो रहा है retail investors को फसा जा रहा है यहाँ पर आप लोगो maximum chart वेटन दिखा देखने को मिली देखो company start हुई यहाँ पर इस time frame पर company का एकड़म अच्छा performance चल रहा था और उसके बाद इस company में घोटा ले चालू हो गए company बहुत जादा कर्स में आने लगी तो यहाँ पर आप लोगो बहुत जादा बड़ी गिरावर देखने को मिली company के share के नीचे उप एक्चुल में जो price थी ना अभी आप लोग one year के पहले one year पहले five year के पहले आप लोग देखोगे 2020 के अंदर चार रूपे इसकी price चल रही थी और अभी 11 रूपे चल रहा है तो इसका क्या इसमें क्या होगा पता है कि यहाँ पर से price को बहुत जादा उपर लिया जाएगा उ देखो आप लोगों को तो यहाँ पर रिलाइंस capital बताई है non banking financial company थी तो यहाँ पर अभी निचे की तरफ हम चलते market के बहुत जाथा चूटा है book value minus में चल रहे है current price आप लोग देख सकती हो आरो यारो सी सारी चीज़े वह चीज़ें हमें देखनी नहीं में आप लोगों को इसका जो इंट्रस्ट है वह company के उपर इंट्रस्ट की इतना चार्ज हो रहा है अभी की बाद करें अपनी जो भी public के पास bank के पास जो borrowing लेकर रख्य हुई है उसके उपर यहाँ पर quarterly बताया जा रहा है ठीक है quarterly यहाँ पर से interest बहुत ही जादा चार्ज किया जा रहा है तो यहाँ पर से इतने रूपीज का इंट्रस्ट है इतने करो रूपीज का और अभी इंट्रस्ट चार्ज है साथ सो पांच करो रूपीज का इंट्रस्ट चार्ज इतनी तो company की earning भी नहीं है इंकम भी नहीं है इतना तो इंट्रस्ट चार्ज कर रहा है company के उपर और यहाँ प सोस्के चल रहे हैं और उसके बाद यहां पर से हम बात करें अब ayuda करें जब दो कंपनी कि बाद चल रही तब company का performance बहुत जाद अच्छा चल रहा था उसके बाद ये डाउन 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 चल आ गया और उसके बाद यहां पर भी आप लोगों को डाउन देखने मिला कब 2015-16 में ठीक कंपनी का सेल्स बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ हुआ था इसी की वज़े से ठीक है तो वो तो चलो समान लेते हैं कि यार चलो कंपनी का अच्छा परफोमेंस था और उसके बाद अच्छनक से इतना ज़रा करोर रुपे का लॉस तो उसके बाद जो सारे की सारी इंट्रेस अच्छनकी शेर होल्डिंग पैटन की उपर से आप लोग सम देख लो देखो 2018 में इसकी इन लोगों पास शेर होल्डिंग पैटन आप लोग देख सकते हो बहुत जादा थी और उसके बाद कम करते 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 मार्च 2020 बात चल रही यहां पर से इसकी भी सिच्चुशन आप लोगों दिखा दाओं मार्च 33% से इन लोगों ने कितने परसें कर दिये 1.5% प्रमोटर्स निकल गए यहां पर कौन अभी बैठा हुआ है डियाइस वाले भी निकल रहे दिरे-दिरे करके वो भी निकल जादा जो कंपनी पहले कितना स्टेक था 20% का पबलिक का और अभी 94% स्टेक का पबलिक का तो यह चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है कंपनी बुरी-बुरी डूब गई है कंप यहां पर क्या हो रहे है पता है जादा प्राइस के उपर यहां पर क्या को रहता है रिटेल इंवेस्टर कब एट्रेक होते है कोई भी शेर के उपर 20% 10% की सर्कीट मारना चालू करते है तो रिटेल इंवेस्टर इंट्रेक्ट होने चालू हो जाते है तो वह क्या करते है हर रोज सुबह उठकर वह प्राइस लगा कर बैट जाते है और यहां पर से क्या होता बस आप लोगों को मेरे को और कुछ बताना नहीं है कंपनी में इंवेश्ट मत करना यार प्लीज आप लोगों के पैसे मेहनत के पैसे इसलिए हमें बोल रहा हूं ठीक है तो बस गुडबाल फूर गुडबाई फिर मिलता नेक्स डूमें गुडबाई कोई भी दिखके तो मे को में इसलिए सबताना नहीं गुडबाई